तो ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जिनके पास Community Guideline Strike नहीं है। अगर आप बोनस वाला ऑप्शन चाहते हो, और इस वीडियो में आपको ये भी पता चलेगा कि तुम्हारा भाई कितना बड़ा खिलाड़ी है, क्योंकि आज से तीन चार दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आपके पास Community Guideline Strike है तो आपको बोनस वाला ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। ये instagram ने साफ साफ बोल रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर भाई आ, मैंने भी आपको दिखाया कि मेरे पास भी Community Guideline Strike है तो मुझको भी अभी तक नहीं मिलेगा। बट अगर मैं आपको आज का अपना अकाउंट का स्टेटस दिखाऊं तो यहां पर वो स्ट्राइक वो गायब हो चुकी है। मतलब आज से तीन चार दिन पहले ही मेरे अकाउंट पर Community Guideline Strike थी, बट अगर आज आप देखोगे तो वो गायब हो चुकी है और मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं। अगर मैं अपने अकाउंट पर जाता हूं, पहले आप, आप भी चेक कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहां पर अगर मैं अपने अकाउंट पर जाता हूं, तीन डॉट पर जाता हूं, आपको सेटिंग पर जाना पड़ेगा, उसके बाद मतलब instagram की सेटिंग पर जाना पड़ेगा, उसके बाद आपको अकाउंट स्टेटस पर जाना है, ठीक है ना। आप जैसे आप अकाउंट स्टेटस पर चले जाओगे तो यहां पर मेरे पास कोई भी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं है और जो मेरा रियल सब्सक्राइबर्स है उसको पता होगा तीन दिन पहले मैंने वीडियो डाली और मैंने उनको बताया कि मेरे पास कुछ ऐसा आ रहा है। अगर आपके पास कुछ ऐसा आ रहा है तो आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक है। मेरे पास भी कुछ टाइम पहले ऐसे ही आ रहा था, तो भाई पूरा प्रूफ हो चुका है। यहां पर मैंने स्ट्राइक को रिमूव करवा दिया। अब वो कैसे करवाया, instagram की आ, कितनी लिमिट होती है स्ट्राइक की, सारी चीजें बता दूंगा। बट उससे पहले यह बताता हूं कि ये गाइडलाइन स्ट्राइक आती कैसे है, क्योंकि अगर मैं यहां पर आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक ऐसे कुछ करके आ रहा है लिखा हुआ तो आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक है। तो अगर आप उस पर क्लिक करके जाओगे, बहुत लंबा सा यहां पर पैराग्राफ वगैरह है, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं आपको बताता हूं शॉर्ट फॉर्म में। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए इसलिए थी कि आप ये गलतियां मत करना, वरना आपके पास भी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाएगी। और अगर एक बार आ जाती है ना मेरे भाई, तो यूट्यूब पर तो क्राइटेरिया होता है कि तीन महीने तक वो रिमूव करवा कर देंगे, बट instagram पर कोई सुनवाई नहीं है। तो भाई instagram पे भूल के भी गाइडलाइन स्ट्राइक मत लाना। मैं मेरे पे कैसे आई थी वो भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहां पर भाई यहां पर साफ साफ लिख रखा है, तो यहां पर मैं आपको शॉर्ट फॉर्म बताता हूं। बेसिकली instagram कह रहा है अगर आप किसी की वीडियो अपने कॉन्टेंट पर डालते हो कॉपीराइट वगैरह, तो आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक आ सकती है। बट instagram इस पर इतना ध्यान नहीं देता है, क्योंकि काफी लोग ये क्लिप्स वगैरह डालते रहते हैं तो उनके पास गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं आती है, ठीक है। अब जो सख्त रूल है वो सुनो। अगर आप किसी कमेंट सेक्शन में किसी को भी अब्यूज कर रहे हो या फिर आप हार्मफुल कमेंट वगैरह कर रहे हो तो आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक आएगी। और मेरे साथ भी यही हुआ था, बता रखा था जब मेरे पास आई थी गाइडलाइन स्ट्राइक, इस वीडियो को देखना तो मैंने आपको साफ साफ बताया था रीजन कि यहाँ पर एक साल पहले आई थी मेरे पास, ठीक है। तो मैंने आपको रीजन बताया था कि मैंने एक पॉलिटिक्स वगैरह कुछ पोस्ट वगैरह था उसके नीचे कॉमेंट कर दिया, मतलब बीजेपी से रिलेटेड उनके साथ में साथ में होकर, और यहाँ पर जो बीजेपी के हेटर्स थे वो मुझको भड़क गए मेरे कमेंट्स पे, और इतना ज्यादा कमेंट्स हो गए कि भाई जो एडमिन था उसने रिमूव कर दिया, उसने रिपोर्ट कर दी, तो मेरे पास Community Guideline Strike आ गई थी। तो इसलिए भाई मैं हमेशा कह रहा हूँ, मेरे पास आ गई तो आपके पास भी आ सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा कह रहा हूँ कि कुछ भी हार्मफुल कमेंट्स मत करा करो, कुछ भी हार्मफुल कंटेंट मत डाला करो। काफी लोग डालते हैं हिंदू मुस्लिम से रिलेटेड या फिर पॉलिटिक्स वगैरह से, तो ऐसा कंटेंट मत अपलोड किया करो, वरना आपके पास Community Guideline Strike आ जाएगी। ये instagram ने इस पर कह रखा है। अब बात करते हैं उन लोगों की जिनके पास Community Guideline Strike है, तो भाई ये रिमूव कैसे होगी या फिर इसकी टाइम लिमिट क्या है, instagram अपना आप रिमूव करेगा, वो कब करेगा। देखो सबसे पहले चीज, इसे instagram अपने आप रिमूव करेगा। इसका एक टाइम लिमिट होती है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया यूट्यूब की एक टाइम लिमिट है, ऐसी ही instagram की टाइम लिमिट है, उसको आप ढूंढ नहीं सकते। बट मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि हाँ instagram की यही टाइम लिमिट थी। तो यहां पर भाई सबसे पहले टाइम लिमिट के बारे में बात करते हैं, उसके बाद बात करते हैं कि आप, आप भी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ चीजें कर सकते हो जिससे वो instagram रिमूव कर सकता है उसे, ठीक है। तो पहले बात करते हैं उसकी टाइम लिमिट क्या है। उसकी टाइम लिमिट है एक साल। जो मेरे पास स्ट्राइक आई थी, अगर आप इस स्क्रीनशॉट को देखोगे तो मैंने 11 महीने पहले वीडियो अपलोड कर रखी है, जैसे कि आप इनको देख सकते हो। तो यहाँ पर मेरे पास इन वीडियो में मैंने आप लोगों को बता रहा कि मेरे पास स्ट्राइक आ गई, ठीक है। तो एक साल, एक साल की लिमिट थी, मुझको पता था कि एक साल की लिमिट है। जब मेरे पास, अ, स्ट्राइक आई थी तो instagram ने मुझको बता दिया था कि मतलब एक साल की आपके पास लिमिट होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे पता था कि भाई एक साल बाद रिमूव होगी, ठीक है। मतलब रिमूव तो हो जाएगी, बट ऐसा लिखा हुआ जो इस टाइम लिखा हुआ आ रहा है ना कि अब कुछ भी नहीं है, आपका अकाउंट बिल्कुल क्लियर है, वो एक साल बाद ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक साल का वेट कर रहा था। अब बात करते हैं हम तीन दिन पहले की, तो तीन दिन पहले एक साल नहीं हुआ था और कल को एक साल हो गया, इसलिए instagram ने अपने आप रिमूव कर दी। मैं आपको कुछ भी बता सकता हूं कि भाई एक काम करो, ये सेटिंग कर लो, वो ट्रिक कर लो। अगर कोई यूट्यूबर होता वो ये बताता कि तो देखो भाई मेरे पास कितनी नॉलेज है, मैं ऐसा करके मैंने रिमूव करवा दी। बट जो फैक्ट है मैं आपको वही बता रहा हूं, एक साल के, एक साल का टाइम लिमिट होता है instagram का। अगर आपके पास गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाती है तो वो उसको एक साल बाद रिमूव कर देगी। अब बात करते हैं कि जिनके पास स्ट्राइक है वो अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं। मैंने भी करा था, एक हफ्ते के लिए टेम्परेरी बैन हो गया था मेरा, बट मैं तीन दिन में मैंने अपना instagram ओपन कर देता। instagram कहते हैं कि एक हफ्ते के लिए आप अपना instagram नहीं चला सकते, बट मैं तीन दिन में चला देता। वो मैंने कैसे किया था, अगर आपके पास यहाँ पर रिसेंटली आ चुकी है instagram, आप अपना ओपन नहीं कर पा रहे हो, फिर कुछ ऐसा लिखा हुआ है, आप अपनी तरफ से कुछ कर सकते हो, क्योंकि instagram का यह भी कहना था कि हमसे भी गलती हो सकती है, इसलिए आप डिस्क्राइब कर दो, ठीक है ना। यहां पर डिस्क्राइब का ऑप्शन नहीं आता, डिस्क्राइब आप कहां कर सकते हो मैं आपको बताता हूं। आपको अपना फोन को शेक करना है, instagram का एक अपडेट है, अगर आपने ओपन कर रखा होगा, आप अपने फोन को शेक करोगे तो रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक कर देना, ठीक है। तो यहां पर भाई अगर आपने अपडेट नहीं कर रखा तो बेसिकली आपको नॉर्मल रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम पे जाना है, ठीक है। तो वहां पर भाई मेरे पास तो ये कैमरे वाला ऑप्शन आ रहा है, जैसे मैं मार्क कर दूंगा, आप इसको देख सकते हो, कैमरे वाला ऑप्शन है। तो instagram कहता है कि जहां पर आपको दिक्कत है ना, मतलब आपके पास टैग वगैरह आ चुके हैं, वहां पर कैमरे पर क्लिक कर दो, हम ऑटोमेटिकली आपका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं अकाउंट स्टेटस पे गया और यहाँ पर बेसिकली अब तो ये आ रहा है कि हाँ मतलब कि अब सही है, बट मैं आप लोगों के लिए बता रहा हूँ अगर आपके पास कुछ ऐसा आ रहा है तो, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कैमरे पर क्लिक कर देना, instagram ऑटोमेटिकली स्क्रीनशॉट ले लेगी। उसके बाद आपको ऊपर ये लिखना है जो मैं लिख रहा हूं, ठीक है ना। ये चीज जो है मैं कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा, आप उसको भी कॉपी करके लिख सकते हो, ठीक है ना। तो यहां पर भाई आपको ये लिखना है और आपको सबमिट कर देना है। मैं सबमिट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरे पास मेरा अकाउंट जो है इस टाइम क्लियर हो चुका है, इसलिए मैं सबमिट नहीं कर रहा हूं। अगर आपके पास कुछ ऐसा लिखा हुआ रहा है, इसका मतलब आपके पास स्ट्राइक है, आप ये कुछ लिख सकते हो, या फिर आपका instagram ओपन नहीं हो रहा है तब भी आप लिख सकते हो, क्योंकि अगर instagram ओपन नहीं होता है तो हेल्प एंड फीड का ऑप्शन भी instagram खोल के रखती है। वो इसलिए रखती है क्योंकि instagram को सुनना होता है कि आपने मतलब हमसे तो गलती नहीं हुई, क्या पता हमसे कोई गलती हो गई हो। I hope video बहुत ज्यादा वैल्यूएबल होगी। यहां पर मैंने कोई चीज फेंकी नहीं है, ना मैं अपने कंटेंट पर फेंकता, क्योंकि भाई हम ऑडियंस का एक टाइम तक ही पागल बना सकते हैं। अगर हमको ऑडियंस से कनेक्शन रखना है, जैसे मेरा आपसे कनेक्शन है एक बहुत प्यारा वाला, मैं अपने सब्सक्राइबर्स को एक नंबर नहीं समझता हूँ, मैं अपने सब्सक्राइबर्स को एक फैमिली ही समझता हूँ। तो इसलिए उम्मीद रखता हूँ कि भाई ये कनेक्शन आप भी कभी मत तोड़ना। अगर चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, ऐसे कनेक्शन बना रहेगा। आज की वीडियो में तो बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। इसी के साथ हमारा प्यार के और फिर मिलेंगे। चलते चलते कोई क्वेश्चन हो कमेंट कर देना, रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है, बाय।